हाई, गुड इबनिंग, कैसे हैं आप सब लोग, आप लोगी पढ़ाए कैसी चल रही है, अभी GS के सेक्षन में 1000 कोशन की सीरीज हम लोग ने स्टार्ड किया है, जिसमें 300 कोशन मैं आपका करवा चुका हूँ, इसके आगे का कोशन आज लोग करने वाले हैं, तो आप से तया करते हैं, तो हम लोग आपी तेजी के साथ कोशन करने वाले हैं, तो आप तैयार हो, जाब स्टार्ड करते हैं, ओके? क्यों कि पानी का कोथना बढ़ जाता है, 304 नमर का कोशन मनुसे के लिए सोर की सह सीमा करीब करीब होती है, कितना या लगभग 85 डेसिवल के बराबर होता है, आगे बढ़ेंगे बाबू, कोशन नमर 305, कहता है कि जब दो लोग आपस में गुटरगू करते हैं, बात करते ह कितने डेसिवल के ध्वनी उत्पन होती है, लगभग 30 डेसिवल की या ध्वनी उत्पन होती है, कोशन नमर 306, मक्का का वैग्यानी के नाम, इसका जीया मेज होता है, 307, सफेद की इट से किस रोग की फसल में होते हैं, सरसो के फसल में, 308 है, पीत किस के द्वारा पैदा क अगला कोश्चन ध्वानी उर्जा के विर्ट उर्जा में बदलता है कौन माइक्रोफोन 311 पीत कहां जमा होता है पिताशय में आगे बढ़ेंगे 312 नमबर पेश मेकर का समन्ध की सेवावू तो दिल की धड़कन से उसके बाद 303 नमबर का कोश्चन खसरा रोग का कारक क्या है 316 प्रती प्रेरक समंधित है किसे तो हिर्दय से 317 पारा तथा किसी अन्य धातू के मिश्रन को कहते हैं अमलगम अमलगम कहा जाता है बाबू 318 आलू में खाने जोग भागे कौन सा है तना याद रखना तना गलती से जड़ मत मार देना 319 कौन सरक्त समुझ सरफगराही होता है तो AB या सरफगराही ले सकता है किसी का भी 320 कौन सरक्त समुझ सरफगराता यानि दे सकता है तो वह ग्रूप O होता है कोर्शन नमर 321 मानों सरीर की विशालतम धामनी कौन सी है इसका नाम है एरोटा अचा 324 स्वस्त मनुझ के सरीर में रख्त की कुल कितनी मात्रा हो होती है तो वजन का लगभग 7% होता है आगे बढ़ते हैं एक ब्यस्क में रख्त का अस्तन आयतन 5-6 लीटर का होता है MPR मातरक किसका है बाबू तो ए विदुत धारा का है मातरक मानो रक्त का pH 1 कितना होता है तो 7.4 होता है आगे बढ़ेंगे पराश्रब तरंगों की अवर्थी कितनी होती है तो देखो यह 20,000 हट से अधिक होती है 327 अश्रब तरंगों की अवर्थी या विर्थ से हट से कम होती है पानी के अंदर धोनी तरंगों की गणना करने का यंत्र कौन सा है तो हाइडरोफोन है और इमली में कौन सा अमले पाया जाता है देखो टर्टारिक अमले पाया जाता है इसमें आगे बढ़ते हैं मानों श्रीर में रुधिर बैंक का काम कौन करता है तो तिल्ली अब सारी लेंस क्या होता है जो किरणे फैलाता है अब सारी लेंस जो किरणे प्रीजिम में प्रकास से विभीन रंगों का विभाजन क्या कहलाता है तो प्रकास का वर्ण बीचेपन कहा जाता है रक्त में पाई जाने वाली धातू आईरन है लोहा है रक्त का सुधी करण होता है कहां पे तो किड़नी में होता है पता है ना किड़नी में एलुमुनियम करवाइड पर जल की प्रतिक्रिया से कौन सा गैस उत्पन होता है तो मीथेन उत्पन होता है बाबू विटामिन B2 का रासानिक नाम राइवोफलेविन है अगला कोशन मानो मस्तिस्क का सबसे बड़ा भाग क्या है इसको प्रमस्तिस्क कहा जाता है अगला कोशन मानो मस्तिस्क में बुधी का केंद्र कहां पे है स्रेब्रम स्रेब्रम कहेंगे 349 कोबाल्ट 60 भी किरन चिकत सामपरिक्त होता क्यों होता है क्योंकि यह गामा किरन उत्प सरजित करता है डायोड में धारा कितनी दिसावन बहती है देखो इस सभी दिसावन बहती है कापास का वैग्यानिक नाम आप जानते हो इसका वैग्यानिक नाम है गैसी पीयम अच्छा पिलिया में सरीर का कौन सा अंग प्रभावत होता है बावू या ग्रित आगे बढ़ेंगे 343 आंसु का पीयच मान क्या होता है इसका पीयच मान 7.4 है बिदित उर्जा को ध्वानी उर्जा में बदलता है कौन लावड़ी स्पीकर गाजर का खाने जुग भाग क्या है बावू यहाँ पे जड़ होगा गलती से ताना मत मरना मानों सरीर में खून के सुधीकरण की प्रक्रिया आप क्या कहा जाता है डाइलीसिस कहा जाता है आगे बढ़ेंगे 347 फाउंटें पेन के अविस्कार कोन है लेविस वाटर मैन 348 मानों के सरीर में हिर्दय को एक बार धरकने में कितना समय लगता है देखो 0.8 सेकन का समय लगता है अच्छा आपको पता है अंगमारी रो का समन्द किस से है आलू से है लीची का खाने जोग भाग क्या है बावू एरील है अगला कोशन है बावू कि स्वस्थ मनुस में प्रते मिनट हिर्दय असपंदन होता है 72 बार अच्छा किसने ऐसा कहा था कि ग्रह जो है सुर्ज के चार और घुनते हैं किसने प्रतिपादित की अथनियम कैपलर ने नाड़ी दर मापा जाता है किसे से तो धामनी से मापा ज होता है तो यह 120 mm से 80 mm होता है सोते समय मनुस का रक्त चाप घड़ जाता है जाहरी सी बात दोड़ोंगे तो बढ़ जाएगा अच्छा किस कारण से प्रिथिवीश सुर्ज के चार और भूंती है तो यह गुर्तवा करशन बल के कारण होता है दोड़ लगाते समय मनुस का र से कितना होता है तो यह 36,000 km की होती है अच्छा बाबु आपको पता है घनत हम अपने का यंतर क्या है डेंसीटी मीटर कैंडेला किसका मात रख होता है बाबु तो जोती तिव्रता का है ना आगे बढ़ते हैं मानों सरीर में पॉंपी एस्टेशन की तरह काम करता है कौन का विटामिन A और B के विश्कार कौन थे तो मैकुलन थे उनका नाम मैकुलन था छोटी माता रोग जो होता है उसमें कौन सा टिका दिया जाता है बाबु रूबेला वैक्सिन आगे बढ़ेंगे आप जानते हो ना इस्तरियों की आवाज पूरसों के पेक्छा पतली होती है क्योंकि उनकी आविरती अधिक होती है कि इनके बारें बात हो रहा है इस्तरियों के बारे में इस्तरियों की आवाज की आविरती अधिक होती है इसलिए ऐसा होता है 367 नमर का question करता है कि द्रव का घनत्वा अधिक होने प्रप्रिष्ट तनाव क्या होता है बढ़ जाता है इंक्रीज कर जाता है पर युग साला में मिथेन गेस बनाई जाती है कैसे तो sodium acetate को soda lime के साथ गर्म करके बनाई जाती है मनुसे के सरीर में किन कोशिकाओं में सबसे कम है पुनर योजना सकती होती है तो देखो ये मस्तिस कोशिकाओं में होता है इसलिए दिमा को सही रखना दुग धम में प्रोटीन को पचाने वला enzyme कौन सा है तो रेलीन है कोफी प्राप्त की जाती है कहां से बाबू तो बीजों उससे प्राप्त की जाती है दूदमें क्या पाय जाता है लैक्टिक में परे का पूएग कीया जाता है क्यों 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 क्यूंकि गरम होने पर यह अधी इसक हैं गरभास से में सीशू के विकास की जनकारी हेतु प्रियोग किया जाता है किसका तो अल्ट्रा साउंड का प्रियोग होता है। अधित्ताम पोसक तत्वा रख्त में और सेसित किये जाते हैं कहां पे तो छोटी आत में कपरो और बरतनों को साफ करने के लिए इस्तमाल किये जाने वाले डिटर्जेंट में क्या होता है तो सलफेट होता है। आगे बढ़ेंगे मोर का बैग्यानी की नाम जानते हुँ बिलकुल पैबो क्रिस्टेटस पता होगा आपको दुर्बीन क्या विसकारा कौन थे तो गैलिली ओ अचाफुल गोभी में खाने जो गभा कौन सा होता है उसको हम बोलते हैं पुस्प कर्म पुस्प कर्म जीवन चकर की द्रिष्टी से पौधे का सबसे महत्पूरं क्या होता है तो पुस्प होता है आगे बढ़ेंगे कोशन अमबर 382 सुगंधित पुस्प में परागन होता है कीटो के दवारा आलू किस कुल से समन्दित है तो इस या सोलो नेशी से है कपास से किस कुल से समन्दित है या मालवेशी से है और भोज पत्र उत्पन कहां होता है तो बैटूला की छाल से उसी से उत्पन ये किया जाता है काजू में खाने जोगभा कौन सा बावू बीज पत्र कहेंगे उसे द्रव का घनतों बहने पर कोशिक का केशिका नली क्या होता है तो कम चढ़ता है उसमा उर्जा को यांत्री कुर्जा में कौन बदलता है तो भाफ एंजन अच्छा पायरिया रोग में प्रभावित होते हैं कौन तो मसूरा हो जाता है पता ही होगा आपको स्वास्थ नेत्र के लिए असपष्ट द्रिष्टी की नुंतम्तुरी क्या है तो यह 25 सेंटीमीटर है इससे जाद नजदिक आप पढ़ नहीं पाऊगे यह लार में कौन सा जाम पाय जाता है तो टाइलिन एंजाइम होता है लॉंग क्या है तो यह सुसके पुस्पकलिका ह 393 द्रवों का प्रवाह की गतिम आपने का यह अंत्र क्या है तो यह वेंचूरी मीटर होता है 394 मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है तो तंत्री का कोशिका 395 एस्प्रिन क्या है तो यह एंटी पायरेटिक है और नॉन इस्टिक बरतनुक निर्मान में जो परि 37 लेंज की छमता का इसाई मात्रक क्या है डायोप्टर है 398 चना में कौन सरव होता है बाबू तो विल्ट रोग होता है और 399 कुनेन प्राप्त होता है सीन कुना से और आज का लास्ट कोशन 400 किस कारण पानी काज को भिंगाता है तो असंजक वल के कारण ऐसा होता है तो द है जो भी लाश्ट तक सुने है मुझे बताना कमेंट करके थैंकि